टी20 वर्ल्ड कप में भारतीय टीम ने करिश्मा करके दिखाया। टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप का खिताब जीतकर हर भारतवासी को, हर देशवासी को गौरव से भर दिया है। हर किसी में अलग किस्म का एक उत्साह नजर आ रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस जीत से बेहद उत्साहित हैं। टीम इंडिया की वर्ल्ड कप जीतने पर पीएम मोदी ने टीम इंडिया से फोन पर बात की। पीएम मोदी ने इंडियन प्लेयर्स को जीत की बधाई दी। उन्होंने rohit sharma को उनकी शानदार कैप्टनसी के लिए बधाई दी, उनके टी ट्वेंटी करियर की सराहना की। पीएम मोदी ने सूर्य कुमार के कैच का भी जिक्र किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फाइनल में virat kohli की शानदार पारी और भारतीय क्रिकेट में उनके योगदान को सराहा है। और प्रधानमंत्री मोदी ने भारतीय क्रिकेट में उनके योगदान को लेकर बात की है। और यहां पर आप देखिए rohit sharma नजर आ रहे हैं, इसके बाद virat kohli भी नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री ने हर एक टीम के सदस्य के साथ बात की। राहुल Dravid कोच, उनके भी योगदान को लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने उनसे बात की और धन्यवाद भी दिया। और प्रधानमंत्री से बात करते हुए आपको rohit sharma, virat kohli और साथ ही राहुल Dravid भी नजर आ रहे हैं। हमारे साथ अविनाश तिवारी जुड़ गए हैं। अविनाश, भारत के लिए ऐतिहासिक दिन, भारत के लिए खुशी का दिन, और ये जो क्षण है प्रधानमंत्री मोदी ने खिलाड़ियों के अंदर जो बात करके सीधे बधाई दी है, मुझे लगता है कि उसे और दोगुना कर दिया है।
जी बिल्कुल अमित, जिस तरीके से कल भारतीय टीम ने टी ट्वेंटी का विश्व कप खिताब 17 सालों के बाद जीता है, उससे पूरे देश में खुशी की लहर है और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी काफी ज्यादा उत्साहित हैं और काफी ज्यादा खुश हैं। और यही कारण है कि कल जैसे ही भारतीय टीम जीती, पहले उन्होंने एक वीडियो संदेश जारी किया जिसमें उन्होंने बधाई दी भारतीय टीम को, और उसके बाद फिर अगर बात करें तो आज सुबह सुबह ही उन्होंने भारतीय टीम के प्रत्येक खिलाड़ियों से बात की। तीन खिलाड़ियों से उन्होंने विशेष तौर पर बात की जिनका अगर कहें कि आखिरी टी ट्वेंटी मैच है या कहिए उनके कैरियर की अब समाप्ति हो गई। उनमें से कप्तान rohit sharma है, इसके अलावा virat kohli हैं और कोच राहुल Dravid हैं। अब इन तीनों का टी ट्वेंटी में अंतर्राष्ट्रीय कैरियर खत्म हो चुका है और बतौर कोच राहुल Dravid का भी कैरियर अब खत्म हो गया, उनकी जो है अब आगे की जो है सेवाएं समाप्त हो गई है। लेकिन जिस तरीके से अगर बात करें तो rohit sharma हो या चाहे virat kohli हो, आगे वनडे और टेस्ट में तो नजर आएंगे, लेकिन टी ट्वेंटी में अब उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। तो प्रधानमंत्री ने उनसे बात करके उनके अब तक के कैरियर के लिए उनको शुभकामनाएं दी और आगे युवाओं को वो मोटिवेट करते रहेंगे, ऐसी उन्होंने आशा भी व्यक्त की है। इसके अलावा अगर बात करें तो प्रधानमंत्री ने hardik pandya से बातचीत की और जिस तरीके से उन्होंने आखिरी ओवर में प्रेशर को सहते हुए गेंदबाजी की और 16 रन चाहिए थे आखिरी ओवर में और मिलर जैसे खिलाड़ी सामने खड़े थे, इसके बावजूद उन्होंने भारतीय टीम को जीत दिलाई, तो इसके लिए भी उनका उत्साहवर्धन किया। और इसके साथ साथ surya kumar yadav जिस तरीके से उन्होंने जो कैच पकड़ा था डेविड मिलर का, उसको लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी तारीफ की है कि वो कैच नहीं था बल्कि एक तरीके से पूरे मैच को उन्होंने अपने हाथों में पकड़ लिया था। और इसके अलावा जसप्रीत बुमराह, इस, उन्होंने जिस तरीके से गेंदबाजी की, क्रूशियल गेंदबाजी की, 4 ओवर में महज 18 रन देकर के 2 विकेट लिए, इसको भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काफी सराहा है। और जिस तरीके से भारतीय टीम अजय रहते हुए इस पूरे टूर्नामेंट को जीती है, उससे भी प्रधानमंत्री काफी उत्साहित और सभी खिलाड़ियों को वहां पे शुभकामनाएं दी और सभी खिलाड़ियों के प्रयासों को उन्होंने सराहा है। अगर बात करें तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के इतिहास में भारतीय टीम इकलौती ऐसी टीम हो गई जिसने बिना एक भी मैच गंवाए ट्रॉफी को जीता है। और जिस तरीके से अगर बात करें तो 2011 में आखिरी बार भारतीय टीम ने आईसीसी की कोई भी ट्रॉफी जीती थी, यानी कि 13 सालों के बाद कोई भी वर्ल्ड कप भारतीय टीम जीत पाई है। तो जाहिर तौर से बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी खिलाड़ियों को सराहा है। और अभी अगर बात करें तो वो नवंबर में जिस तरीके से वनडे वर्ल्ड कप भारत में हुआ था और अहमदाबाद में भारतीय टीम फाइनल में मैच हार गई थी, तो उस वक्त भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ड्रेसिंग रूम में जाकर के सभी खिलाड़ियों से बातचीत की थी, उनकी हौसला अफजाई की थी, उनके प्रयासों को सराहा था और सबसे यही कहा था कि निराश नहीं होना है, आगे जो भी आने वाले मैच हैं उसके लिए प्रत्येक तौर पे सौ फीसदी सभी खिलाड़ियों को देना है। और कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बातों का सभी खिलाड़ियों ने वहां पे अपने अंदर एक अनुभूति प्राप्त की। और उसके बाद अगर अब बात करें जिस तरीके से एक बड़ा टूर्नामेंट हुआ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, वहां पे भारतीय टीम ने भारत का जो झंडा है वो लहरा दिया है और प्रधानमंत्री भी इससे काफी उत्साहित हैं।
लेकिन अविनाश, सबसे बड़ी बात तो यह है कि जीत जो मिली है बहुत मुश्किल थी। एक वक्त तो ऐसा ही लगा कि मैच तो गया। चौदहवें ओवर में जब स्कोर बोर्ड पर देख सकते थे कि सिर्फ चार विकेट गिरे थे साउथ अफ्रीका के, तब किसी ने नहीं, नहीं सोचा था। लेकिन टर्निंग पॉइंट, लेकिन जो टर्निंग पॉइंट है, हम कह सकते हैं सूर्य कुमार का वो कैच जो हर इतिहास में याद भी रखा जाएगा और हर खिलाड़ी को देखना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका अविनाश।